Hello students, this is Tanusri. तो आज हम करेंगे Exercise 2.3 से क्वेश्चन नंबर 3 और क्वेश्चन नंबर 4। तो फर्स्ट हम क्वेश्चन नंबर 3 देखेंगे। देखो यहाँ पे फ्रैक्शन की डिवीजन दिया हुआ है, तो इसकी वैल्यू हमें फाइंड करना है। तो हम पहले भी फ्रैक्शन की डिवीजन कर चुके हैं, तो हमें रूल अच्छी तरह से पता है। अच्छा, तो देखो फर्स्ट यहाँ पे क्या दिया हुआ है, seven by three divided by two. तो रूल क्या है, देखो फर्स्ट नंबर जो रहता है वो एज इट इज लिखना होता है, डिवाइड मल्टीप्लाई हो जाता है, और सेकेंड नंबर जो रहता है इसकी रेसिप्रोकल हमें लेना होता है, तो रेसिप्रोकल ऑफ 2 हो जाएगा। ठीक है, तो ये है रूल। अच्छा, अभी देखो सेवन बाई थ्री ये एज इट इज लिखना है इनटू रेसिप्रोकल ऑफ 2। तो 2 की रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा, तो क्या होता है रेसिप्रोकल, तो डिनोमिनेटर में जो रहता है वो न्यूमरेटर में होता है और न्यूमरेटर में जो रहता है वो डिनोमिनेटर में हो जाता है। तो यहाँ पे देखो 2 की डिनोमिनेटर में क्या है, 2 के नीचे कुछ नहीं है, मतलब 1 है, तो डिनोमिनेटर में 1 है तो ये न्यूमरेटर में हो जाएगा और न्यूमरेटर में 2 है तो वो डिनोमिनेटर में हो जाएगा। तो रेसिप्रोकल ऑफ 2 हो जाएगा वन बाई टू। तो कोई भी होल नंबर की रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा, 1 बाई वो होल नंबर। ठीक है, अच्छा अभी देखो, अभी हम मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे ऊपर नीचे कैंसिल नहीं होगा, तो हमें क्या करना है, ऊपर न्यूमरेटर इंटू न्यूमरेटर करना है और नीचे डिनोमिनेटर इंटू डिनोमिनेटर करना है। अच्छा, सेवन इंटू वन करने से ऊपर सेवन होगा, नीचे थ्री इंटू टू करने से हो जाएगा सिक्स। तो सेवन बाई सिक्स इतना तक आंसर रख सकते हो, ये राइट है। या तो हम क्या कर सकते हैं, देखो ये है इम्प्रॉपर फ्रैक्शन, तो इसको मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट करके लिख सकते हैं। तो 6 से 7 को हम डिवाइड करेंगे, सिक्स वन ज़ा सिक्स, सेवन माइनस सिक्स करने से 1 होगा, 6 से ये और डिवाइड नहीं जाएगा, तो इसको हम मिक्स फ्रैक्शन में कैसे लिखेंगे, देखो क्वोशेंट 1 है, रिमाइंडर ऊपर 1 हो जाएगा, नीचे डिनोमिनेटर 6, तो 1 वन बाई सिक्स, तो ये हो जाएगा आंसर। ठीक है, तो अभी हम नेक्स्ट देखेंगे। नेक्स्ट देखो यहाँ पे है four by nine divided by five, तो four by nine as it is लिखना है, डिवाइड मल्टीप्लाई हो जाएगा, 5 की रेसिप्रोकल लेना है तो होल नंबर की रेसिप्रोकल क्या होता है, 1 बाई होल नंबर होता है, तो वन बाई फाइव हो जाएगा यहाँ पे। अच्छा अभी देखो ऊपर नीचे कैंसिल नहीं होगा, तो हमें क्या करना है, ऊपर न्यूमरेटर इंटू न्यूमरेटर करना है और नीचे डिनोमिनेटर इंटू डिनोमिनेटर करना है। तो फोर वन ज़ा फोर और नीचे नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव ये हो जाएगा। अच्छा तो देखो यहाँ पे प्रॉपर फ्रैक्शन आया है, ऊपर न्यूमरेटर छोटा है नीचे डिनोमिनेटर बड़ा है, तो ये प्रॉपर फ्रैक्शन है। अच्छा तो इतना तक आंसर हम रख सकते हैं। एक बार हम देख लेते हैं इसकी सिंपलेस्ट फॉर्म निकाला जा सकता है कि नहीं, तो ऊपर नीचे सेम नंबर से डिवाइड होता है कि नहीं वो हम एक बार चेक कर लेंगे। तो ऊपर 4 है नीचे 45 है, तो ये 2 से डिवाइड जाएगा, तो नीचे ये 2 से डिवाइड नहीं जाएगा, ये 4 से जाएगा, ये नहीं जाएगा। तो इसकी सिंपलेस्ट फॉर्म हम नहीं निकाल सकते हैं, मतलब यही है इसकी सिंपलेस्ट फॉर्म, तो इतना तक ही हमें रखना है। ठीक है, तो यही हो जाएगा इसके आंसर।
तो अभी हम नेक्स्ट देख लेंगे। नेक्स्ट देखो यहाँ पे है six by thirteen divided by seven, तो six by thirteen as it is लिखना है, डिवाइड हो जाएगा मल्टीप्लाई, सेवन की रेसिप्रोकल हो जाएगा वन बाई सेवन। तो यहाँ पे देखो ऊपर नीचे कैंसिल नहीं होगा, तो हमें क्या करना है, ऊपर न्यूमरेटर इंटू न्यूमरेटर करना है और नीचे डिनोमिनेटर इंटू डिनोमिनेटर करना है। तो सिक्स इंटू वन करने से ऊपर हो जाएगा सिक्स और नीचे थर्टीन इंटू सेवन करने से हो जाएगा नाइन्टी वन। तो ये आया है प्रॉपर फ्रैक्शन। अच्छा, तो हम एक बार देख लेंगे इसकी सिंपलेस्ट फॉर्म निकाला जा सकता है कि नहीं। तो देखो ऊपर है सिक्स, नीचे है नाइन्टी वन, तो ये टू से डिवाइड जाएगा पर ये टू से डिवाइड नहीं जाएगा, ये थ्री से जाएगा डिवाइड, ये थ्री से डिवाइड नहीं जाएगा, ये सिक्स से डिवाइड जाएगा, ये सिक्स से डिवाइड नहीं जाएगा। तो इसके सिंपलेस्ट फॉर्म यही हो जाएगा। तो आंसर यही रखना है सिक्स बाई नाइन्टी वन, ठीक है। नेक्स्ट देखो यहाँ पे है four one by three divided by three, तो यहाँ पे मिक्स फ्रैक्शन है, तो मिक्स फ्रैक्शन को फर्स्ट हमें इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना है और फिर हम डिवीजन कर सकते हैं। अच्छा, तो फर्स्ट हम इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे, तो फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व प्लस वन करने से ऊपर होगा थर्टीन और नीचे होगा थ्री, तो थर्टीन बाई थ्री होगा। अच्छा देखो डिवाइडेड बाई थ्री, ठीक है। अभी हमें रूल अप्लाई करना है, तो थर्टीन बाई थ्री ये एज it is हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा मल्टीप्लाई, थ्री की रेसिप्रोकल हो जाएगा वन बाई थ्री, ठीक है। तो ऊपर नीचे कैंसिल नहीं होगा तो हमें मल्टीप्लाई करना है, तो थर्टीन इंटू वन करने से ऊपर थर्टीन होगा, नीचे थ्री इंटू थ्री करने से हो जाएगा थ्री थ्री ज़ा नाइन। तो ये है इम्प्रॉपर फ्रैक्शन, तो इसको मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट करके हम यहाँ पे लिखेंगे। तो नाइन से थर्टीन को डिवाइड करो, नाइन वन ज़ा नाइन, तो थर्टीन माइनस नाइन करने से हो जाएगा फोर, तो नाइन से ये और डिवाइड नहीं जाएगा, तो इसको मिक्स फ्रैक्शन में ऐसे लिखेंगे, वन फर्स्ट लिखना है क्वोशेंट, अच्छा रिमाइंडर ऊपर हो जाएगा फोर, नीचे हो जाएगा डिनोमिनेटर, तो वन फोर बाई नाइन ये होगा इसके आंसर, ठीक है। तो अभी हम नेक्स्ट देख लेंगे। नेक्स्ट देखो यहाँ पे है three one by two divided by four, तो मिक्स फ्रैक्शन है, इसको फर्स्ट इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना है। तो थ्री टू ज़ा सिक्स, सिक्स प्लस वन हो जाएगा सेवन ऊपर और नीचे होगा टू, तो सेवन बाई टू होगा। अच्छा डिवाइडेड बाई फोर, अभी हम रूल अप्लाई करेंगे, seven by two as it is लिखना है, डिवाइड मल्टीप्लाई हो जाएगा, फोर की रेसिप्रोकल हो जाएगा वन बाई फोर। अच्छा अभी देखो ऊपर नीचे कैंसिल नहीं होगा तो हमें मल्टीप्लाई करना है, सेवन इंटू वन करने से ऊपर सेवन होगा, नीचे टू इंटू फोर करने से हो जाएगा एट, तो सेवन बाई एट आया है, तो ये है प्रॉपर फ्रैक्शन। अच्छा तो देखो इसकी सिंपलेस्ट फॉर्म हम नहीं निकाल सकते, मतलब यही हो जाएगा इसकी सिंपलेस्ट फॉर्म, क्योंकि ऊपर है सेवन तो ये सिर्फ सेवन से ही डिवाइड जाएगा और नीचे है एट तो एट तो सेवन से डिवाइड नहीं जाएगा, तो इसके सिंपलेस्ट फॉर्म यही हो जाएगा, तो यही हमें आंसर रखना है।
नेक्स्ट देखो यहाँ पे है four three by seven divided by seven. अच्छा, तो मिक्स फ्रैक्शन को फर्स्ट हम इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे। तो फोर सेवन ज़ा ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट प्लस थ्री करने से हो जाएगा थर्टी वन ऊपर और नीचे होगा seven, thirty one by seven divided by seven. अच्छा, अभी हम रूल अप्लाई करेंगे। थर्टी वन बाई सेवन ये एज इट इज लिखना है, डिवाइड मल्टीप्लाई हो जाएगा, सेवन की रेसिप्रोकल वन बाई सेवन हो जाएगा। तो ऊपर नीचे कैंसिल नहीं होगा, तो हमें क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है। तो थर्टी वन इंटू वन करने से ऊपर थर्टी वन होगा और नीचे सेवन इंटू सेवन करने से सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन हो जाएगा। तो थर्टी वन बाई फोर्टी नाइन आया है, तो हमें यही रखना है, ठीक है। अच्छा, तो ये हो जाएगा इसकी आंसर। तो ये था question number three. Next question number four देखो, यहाँ पे भी डिवीजन करना है, तो रूल सेम ही है। तो फर्स्ट यहाँ पे क्या है, two by five divided by one by two. तो two by five as it is लिखना है, डिवाइड मल्टीप्लाई हो जाएगा, वन बाई टू की रेसिप्रोकल लेना है, तो क्या हो जाएगा, डिनोमिनेटर में जो है वो न्यूमरेटर में हो जाएगा और न्यूमरेटर में जो है वो डिनोमिनेटर में हो जाएगा। तो वन बाई टू की रेसिप्रोकल हो जाएगा टू बाई वन, नीचे वन देने की जरूरत नहीं है, सिर्फ टू लिखने से ही चलेगा। अच्छा, अभी देखो ऊपर नीचे कैंसिल नहीं होगा तो हमें मल्टीप्लाई करना है। तो टू इंटू टू करने से ऊपर हो जाएगा टू टू ज़ा फोर और नीचे फाइव इंटू वन करने से हो जाएगा फाइव वन ज़ा फाइव, ठीक है। तो ये है प्रॉपर फ्रैक्शन, तो यही हो जाएगा आंसर, ठीक है। अच्छा, अभी हम नेक्स्ट देखेंगे। देखो फोर बाई नाइन ये एज इट इज लिखना है, डिवाइड मल्टीप्लाई हो जाएगा, टू बाई थ्री की रेसिप्रोकल लेना है तो क्या हो जाएगा, डिनोमिनेटर में जो है वो न्यूमरेटर में हो जाएगा, न्यूमरेटर में जो है वो डिनोमिनेटर में हो जाएगा, ठीक है। तो इसकी रेसिप्रोकल हो जाएगा थ्री बाई टू। अच्छा, अभी देखो ऊपर नीचे कैंसिल होगा तो टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर। अच्छा, यहाँ पे देखो थ्री से होगा थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री थ्री ज़ा नाइन, तो और देखो नहीं होगा। अच्छा, तो टू इंटू वन करने से ऊपर टू होगा, नीचे थ्री इंटू वन करने से थ्री हो जाएगा, तो टू बाई थ्री होगा आंसर, ठीक है। ये भी प्रॉपर फ्रैक्शन है। अच्छा, तो अभी हम नेक्स्ट देख लेंगे। नेक्स्ट देखो यहाँ पे है three by seven divided by eight by seven, तो three by seven as it is लिखना है, डिवाइड मल्टीप्लाई हो जाएगा, एट बाई सेवन की रेसिप्रोकल हो जाएगा सेवन बाई एट। अच्छा, अभी देखो ऊपर नीचे कैंसिल होगा, सेवन वन ज़ा सेवन, सेवन वन ज़ा सेवन। अच्छा, और देखो कैंसिल नहीं होगा ऊपर नीचे, तो हमें मल्टीप्लाई करना है, थ्री इंटू वन करने से ऊपर थ्री होगा, नीचे हो जाएगा वन इंटू एट करने से एट, तो थ्री बाई एट होगा। तो ये है प्रॉपर फ्रैक्शन, तो यही हमें आंसर रखना है, ठीक है। अच्छा, अभी हम नेक्स्ट देखेंगे। देखो यहाँ पे है two one by three divided by three by five, तो यहाँ पे मिक्स फ्रैक्शन है, मिक्स फ्रैक्शन को फर्स्ट इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना है। अच्छा, टू थ्री ज़ा सिक्स, सिक्स प्लस वन सेवन होगा ऊपर और नीचे होगा three, seven by three divided by three by five.
अच्छा अभी देखो, अभी हमें रूल अप्लाई करना है तो seven by three as it is होगा, डिवाइड मल्टीप्लाई हो जाएगा, थ्री बाई फाइव की रेसिप्रोकल हो जाएगा फाइव बाई थ्री। अभी देखो ऊपर नीचे कैंसिल नहीं होगा तो हमें मल्टीप्लाई करना है, सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव होगा ऊपर, अच्छा नीचे होगा थ्री थ्री ज़ा नाइन, ठीक है, थर्टी फाइव बाई नाइन होगा। अच्छा तो ये है इम्प्रॉपर फ्रैक्शन, तो इसको मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट करके हम लिखेंगे। तो नाइन से थर्टी फाइव डिवाइड करना है, तो देखो नाइन टू ज़ा एटीन, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स ज़्यादा हो जाएगा तो नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन होगा। अच्छा तो यहाँ पे बोरो करना है एक नंबर, तो यहाँ पे एक नंबर बोरो करने से फिफ्टीन हो जाएगा और यहाँ पे टू होगा। अच्छा फिफ्टीन माइनस सेवन करने से एट होगा, टू माइनस टू करने से ज़ीरो हो जाएगा, तो नाइन से ये और डिवाइड नहीं जाएगा। तो क्वेश्चन फर्स्ट लिखना है, ऊपर रिमाइंडर नीचे डिनोमिनेटर, तो थ्री एट बाई नाइन ये हो जाएगा आंसर बस। तो अभी हम नेक्स्ट देख लेंगे। नेक्स्ट देखो यहाँ पे है three one by two divided by eight by three, तो यह है मिक्स फ्रैक्शन, इसको इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में फर्स्ट हमें कन्वर्ट करना है। तो थ्री टू ज़ा सिक्स, सिक्स प्लस वन हो जाएगा ऊपर सेवन, नीचे होगा two, seven by two divided by eight by three. अच्छा अभी रूल अप्लाई करना है, सेवन बाई टू ये एज it is रखना है, डिवाइड मल्टीप्लाई हो जाएगा, एट बाई थ्री की रेसिप्रोकल हो जाएगा थ्री बाई एट। अच्छा अभी देखो ऊपर नीचे कैंसिल नहीं होगा तो हमें मल्टीप्लाई करना है, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन और नीचे होगा एट टू ज़ा सिक्सटीन। तो ये है इम्प्रॉपर फ्रैक्शन, तो इसको मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट करके लिखेंगे। तो सिक्सटीन से ट्वेंटी वन डिवाइड करना है, अच्छा सिक्सटीन वन ज़ा सिक्सटीन, तो क्या होगा देखो एक नंबर बोरो करना है यहाँ पे, तो ये इलेवन हो जाएगा और यहाँ पे वन होगा। इलेवन माइनस सिक्स करने से हो जाएगा फाइव, वन माइनस वन करने से ज़ीरो होगा। तो सिक्सटीन से ये और डिवाइड नहीं जाएगा, तो क्वेश्चन फर्स्ट लिखना है, ऊपर रिमाइंडर नीचे डिनोमिनेटर, वन फाइव बाई सिक्सटीन ये होगा आंसर। अच्छा अभी हम नेक्स्ट देखेंगे, तो यहाँ पे भी मिक्स फ्रैक्शन है, इसको फर्स्ट इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे। तो टू बाई फाइव डिवाइडेड बाई, अच्छा टू वन ज़ा टू, टू प्लस वन हो जाएगा थ्री, ऊपर थ्री नीचे होगा टू, तो थ्री बाई टू होगा। अच्छा अभी रूल अप्लाई करेंगे, टू बाई फाइव ये एज it is लिखना है, डिवाइड मल्टीप्लाई हो जाएगा, थ्री बाई टू की रेसिप्रोकल हो जाएगा टू बाई थ्री। अच्छा अभी देखो ऊपर नीचे कैंसिल नहीं होगा तो हमें मल्टीप्लाई करना है, टू टू ज़ा फोर, नीचे होगा फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फोर बाई फिफ्टीन ये है प्रॉपर फ्रैक्शन, तो यही आंसर हमें रखना है। नेक्स्ट देखो यहाँ पे है three one by five divided by one two by three, तो दोनों ही मिक्स फ्रैक्शन है, तो मिक्स फ्रैक्शन को फर्स्ट हम इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर लेंगे, ठीक है, और फिर हम डिवीजन करेंगे। तो थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, फिफ्टीन प्लस वन हो जाएगा सिक्सटीन ऊपर और नीचे होगा फाइव, सिक्सटीन बाई फाइव होगा, डिवाइडेड बाई थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री प्लस टू हो जाएगा फाइव ऊपर और नीचे होगा थ्री, तो फाइव बाई थ्री, ठीक है। अभी हम डिवीजन कर सकते हैं। अच्छा, जो रूल है वो हम अप्लाई करेंगे। Sixteen by five as it is लिखना है, डिवाइड मल्टीप्लाई हो जाएगा, फाइव बाई थ्री की रेसिप्रोकल हो जाएगा थ्री बाई फाइव, है ना। डिनोमिनेटर में जो है वो न्यूमरेटर में हो जाएगा, न्यूमरेटर में जो है वो डिनोमिनेटर में हो जाएगा। अच्छा, अभी हम मल्टीप्लाई कर सकते हैं। तो देखो ऊपर नीचे कैंसिल नहीं होगा, तो हमें क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है। अच्छा, तो ऊपर क्या हो जाएगा, सिक्सटीन इंटू थ्री करने से सिक्सटीन थ्री ज़ा फोर्टी एट, नीचे फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। अच्छा, तो देखो ये है इम्प्रॉपर फ्रैक्शन, तो इसको मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट करके हम यहाँ पे लिखेंगे। तो ट्वेंटी फाइव से फोर्टी एट डिवाइड करना है, तो ट्वेंटी फाइव टू ज़ा ज़्यादा हो जाएगा, तो ट्वेंटी फाइव वन ज़ा ट्वेंटी फाइव, एट माइनस फाइव करने से हो जाएगा थ्री, फोर माइनस टू करने से हो जाएगा टू, तो ट्वेंटी फाइव से ये और डिवाइड नहीं जाएगा, तो क्वेश्चन फर्स्ट लिखना है, ऊपर रिमाइंडर और नीचे डिनोमिनेटर, तो one twenty three by twenty five ये हो जाएगा आंसर। नेक्स्ट देखो यहाँ पे भी दो मिक्स फ्रैक्शन है, तो इसको इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में फर्स्ट कन्वर्ट कर लेना है। अच्छा, टू फाइव ज़ा टेन, टेन प्लस वन करने से हो जाएगा ऊपर इलेवन, नीचे होगा फाइव। अच्छा, इलेवन बाई फाइव होगा, डिवाइडेड बाई फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव प्लस वन ऊपर हो जाएगा सिक्स और नीचे हो जाएगा फाइव, ठीक है। अच्छा, अभी हमें क्या करना है, अभी हमें रूल अप्लाई करना है। तो इलेवन बाई फाइव ये एज it is लिखना है, डिवाइड मल्टीप्लाई हो जाएगा सिक्स बाई फाइव, इसकी रेसिप्रोकल हो जाएगा फाइव बाई सिक्स। अच्छा, अभी देखो ऊपर नीचे कैंसिल होगा, तो फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव वन ज़ा फाइव, ठीक है। अच्छा, अभी देखो और ऊपर नीचे कैंसिल नहीं होगा, तो मल्टीप्लाई करना है, इलेवन इंटू वन करने से ऊपर हो जाएगा इलेवन, नीचे वन इंटू सिक्स करने से हो जाएगा सिक्स, तो इलेवन बाई सिक्स ये इम्प्रॉपर फ्रैक्शन है, इसको मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट करके हम यहाँ पे लिखेंगे। तो सिक्स से इलेवन को डिवाइड करना है, सिक्स वन ज़ा सिक्स हो जाएगा, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व ज़्यादा हो जाएगा, तो सिक्स वन ज़ा सिक्स करना है, तो इलेवन माइनस सिक्स करने से हो जाएगा फाइव। अच्छा, सिक्स और डिवाइड नहीं जाएगा, तो क्वेश्चन फर्स्ट लिखना है, ऊपर रिमाइंडर नीचे डिनोमिनेटर, बस, तो वन फाइव बाई सिक्स होगा, ठीक है। तो ये था क्वेश्चन नंबर फोर। तो ये था इस एक्सरसाइज के लास्ट पार्ट। नेक्स्ट video में हम एक्सरसाइज 2.4 स्टार्ट करेंगे।